हेलो दोस्तों, मैं जयवर्धन आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel student India में। आज मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूं जिससे आप अपना mutual transfer 100% ढूंढ सकते हैं। अब आप ये पूछेंगे कि 100% मैं कैसे बोल रहा हूं, तो वो आप मेरे वीडियो को पूरा देखते ही समझ जाएंगे कि मैं आपको 100% क्यों बोल रहा हूं। और ये काम आप अपने मोबाइल में डले हुए एप्लीकेशन CMS application के द्वारा करेंगे। और जो तरीका मैं आपको बताने वाला हूं उसे सुनकर आप भी सोच में पड़ जाएंगे कि आपने पहले ऐसा क्यों नहीं सोचा। तो चलिए वो ट्रिक देखते हैं।
सबसे पहले आप अपने मोबाइल पर CMS application को ओपन करें। ओपन करने के बाद यहाँ कैप्चा डालें और लॉगिन करें। लॉगिन करने के बाद आपके lobby के पूरे डिटेल यहाँ आ जाएंगे। अब यहाँ सर्च के ऑप्शन में उस lobby का स्टेशन कोड डालें जहाँ आप mutual transfer चाहते हैं। अगर आपके पास उस डिवीज़न के lobby के बारे में जानकारी नहीं है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में बहुत सारे डिवीज़न के lobby के लिंक दिए गए हैं जहां से आप अपने lobby के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। उसके बाद उस lobby का स्टेशन कोड यहां डालें और शो डिटेल पर क्लिक करें। जैसा कि मैं यहां गोधरा lobby स्टेशन का स्टेशन कोड डाल रहा हूं, वहां का स्टेशन कोड है GDA। अब मैं शो डिटेल पर क्लिक कर रहा हूं, इससे वहां की डिटेल खुल गई है। अब यहां उस स्टेशन पर आपके ही पोस्ट पर काम कर रहे सभी एम्प्लॉय का ID show कर रहा है। मैं एक असिस्टेंट लोको पायलट हूं तो यहां सभी असिस्टेंट लोको पायलट का ID show कर रहा है। अब आप ये सभी ID एक पेज पर लिख लें। ये सभी ID आपको लिखने में थोड़ा समय लग सकता है, लेकिन यही काम आपको 100% mutual transfer दिलाने में फ़ायदा करेगा। अब आप मोर ऑप्शन में जाएं और यहाँ से CMS browser को ओपन करें। इसके ओपन होने के बाद प्रीवियस वर्जन में चले जाएं। इसके ओपन होने के बाद यहाँ आपको क्रू ID के बगल में एक बॉक्स दिखाई दे रहा है। यहाँ आप सबसे पहला ID जो पेज पर लिखे हैं उसे डालें, जैसा कि मैं यहाँ डाल रहा हूँ। अब आप गो के ऑप्शन में जाकर क्लिक करें।
अब इस नए पेज पर आप जूम करेंगे तो आपको यहाँ क्रू बायोडाटा दिखाई देगा। इसे क्लिक करने पर आप उस क्रू का बायोडाटा ओपन कर सकेंगे। अब यहाँ से आप उसका परमानेंट एड्रेस देख सकते हैं और अगर यह परमानेंट एड्रेस उस जगह से है जहाँ आप काम कर रहे हैं तो ये बंदा उस जगह ज़रूर आना चाहेगा। तो आप इसको डायरेक्ट कॉल करके पूछ सकते हैं कि क्या वो mutual transfer चाहता है, और कॉल करने के लिए आपको उसका नंबर भी यहीं पे मिल जाएगा। इसी तरह आपको हर एक आईडी को चेक करना है। जितने लड़कों के परमानेंट एड्रेस आपके वर्किंग lobby के आसपास से होंगे उतनी ही ज़्यादा आसानी आपको mutual transfer में मिल जाएगी। यहाँ सबसे बढ़िया बात यह है कि आप उस बंदे को डायरेक्ट कॉल करके पूछ सकते हैं कि क्या वो mutual transfer चाहता है। इसमें आपको भले ही 2-3 घंटे का टाइम लगे, लेकिन आपको इससे 100% mutual transfer मिलने के चांसेस रहेंगे।
आपको मेरे ये वीडियो कैसा लगा ये कमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही साथ आप मेरे वीडियो को लाइक और मेरे वीडियो को शेयर जरूर करें। धन्यवाद।